मननिये वड़ा प्रधान श्रीये आपेला मूल मंत्र घरे रहो, सुरक्षित रहो, स्वस्त रहो अने जवाबदार बनो तथा जवाबदार बनाओ थी शरू करूछू जे लोगो अन्य राज्य माथी आवेल पोताने वतन जवा मांगता होए, तेवा लोगोंने पोतानो वतन सुधी पहुचाडवानी विवस्था सरकार्श्री द्वारा करूआ मां आवी रही छे। आ माटे खास्ट्रेन पन चलावा मां आवी रहेल छे, अने बस जेवी खानगी वाहनों मार्फते पन लोगोंने मोकलवा मां आवी रहेया छे। परन्तु आ माटे तंत्र द्वारा नियत करवा मां आवेल प्रक्रिया मुझब कारेवाई चाली रहेल छे, जेथी लोगों धिरज राखी ने तेमनी मदद करवानी प्रक्रिया मां सहयोग आवत पे तेवी अपील छे। अने आ बाबते लोकों काईदा हाथ मां लेवानों प्रेयत्न करशे तो ते बाबत चलावी लेवा मां आवशे नहीं अने कड़क मां कड़क लीते कारवाई करवा मां आवशे। आज थी लोकडाउन ना त्रीजा तबक्का शरू थे रहया छे। आ तबक्का दर्म्यान राज्य मां लोकडाउन नू अमल केवी रिते करवो ते मांटे केंद्र सरकार नी गाइडलाइन ने अधीन रहीने राज्य सरकार द्वारा एक तरक बध नीती गड़वा मां आवी भागों मां संक्रमण वधू छे विस्तार ने रेड जोन मां समावी ने त्याथी संक्रमण बाहर फेलातू रोकवा उपर ध्याने केंद्रित करवा मां आवी रहू छे जिथी रेड जोन मा आवता विस्तार ना लोकोए हवे चेती जवू जोईए अने लोकडाउन मा संपूर्ण सहयोग आपवू जोईए रेड जोन विस्तार ने अंदर पन ए भाग मा केशोनी संख्या सौथी वधू छे तेटला भाग मा कंटेन्मेंट एरिया बनावी ने ते विस्तार मा थी लोकों ने विस्तार बाहर अवर जवर शक्य तेटली ओची थाए ते प्रमाणे बंदोवस्त राखवा मा आवेल छे राज्य मा तमाम कंटेन्मेंट एरिया ना प्रवेश द्वार पर विडियोग्राफर अथ्वा CCTV ना माध्यम थी पन सतत मोनेटरिंग करवानें सूचना आपवा मा आवेल छे उपरांत अवा विस्तार मा अवर जवर करता प्रत्येक वाहनने अने प्रत्येक व्यक्ती ने चेक करवा मा आवशे राज्य ना तमाम कंटेन्मेंट एरिया ने आजपास अवेला विस्तार ना लोकोए पन खूब तक्केदारी राखवीज जोईए अने लोकडाउन नू संपूर्ण पालन थाए ते सुनिष्चित करवू जोईए जो पूर्ती कारजी राखवा मा नहीं आवे अने संक्रमन ना केसों नी संख्या वद शे तो नवा कंटेन्मेंट एरिया बनावानी परिस्तिती उभी थाई शके डाखला तरीके अमदाबाद शहर मा मनिनगर विस्तार मा पन हवे नवो कंटेन्मेंट एरिया बनावा मा आवेल छे जेती रेड जोन मा आवता विस्तार ना लोकोई हवे चेती जवू जोईए अने लोकडाउन मा संपूर्ण सयोग आप पूच जोईए रेड जोन सिवाईना विस्तारों ने पन हलवाश्थी लेवा मा आवशे नई आ विस्तारों मा जे छूटछाट आपवामा आवेली छे ते सिवाई नी कोई सेवाओ के दुकानों चालू जणाई आवशे तो त्या तातकालिक गुनो दाखिल करी कारवाई करवामा आवशे सरकारनी गाइडलाइन प्रमाने हजू पन राज्य मा तमाम स्थडोय पान मसाला नी दुकानों शाला कोलेजों ने धार्मिक स्थानों बंद राखवामा आवेल छे जेती आवा तमाम स्थडोय पन सतत पुलीस द्वारा चेकिंग पेट्रोलिंग करवामा आवशे जो आवी कोई जग्या खुली मड़ी आवे तो केस करवामा आवशे ओरेंज जोन और ग्रीन जोन मा पन सोशल डिस्टेंस राखवा जेवी जे शर्तों ने अधीन छूट्छाट आपवामा आवी रहेया छे ते शर्तों ने उलंगन थातू ध्याने आवशे तो उपन गुनो दाखिल करीने काईदेसर ने करवाई करवामा आवशे डाखलतरी के टैक्सी मा मात्र बे मुसाफरों पूर्ती छूट आपवामा अवेल छे जिती आवा शर्तों ने भंग ध्याने आवशे तो करवाई थशे आम ओरेंज ने ग्रीन जोन विस्तारों ना लोकों ने फरी अपील छे कि पूर्ती तक्केदारी राखे अने लोगडाउन मा थी आपवामा आवेल छूट छाट नो दुरुपयोग ना करे नहीं तो काईदसर नी करवाई थशे लोगडाउन दर्मियान पुलीस उपर थेल हुमलान बनावों मा आरोपियो उपर पासा लगाडवानी कारवाई करवा मा आवे छे गईकाले आवा वधू बे बनावों मा पासा हेठड धर पकड करवा मा आवेल छे राजकोट ग्राम में जिलाना जस्दन पुलीस टेशन मा तारिक उगंतरीस चार वीस वीस न रोज पुलीस उपर हुमलान एक बनावों मा एक गुनों दाखिल करवा मा आवेल हतो आगुना मा सामेल आरोपियों ए गईकाले पासा निकाइदाना जोगवाई हेठड धर पकड करी लाजपोर मध्यस्त जेल सूरत खाते मोकली आपवा मा आवेल छे तेवी जुरीते बनासकाठा जिल्लाना वडगाम पुलीस टेशन ने हद मा तारिकोगंत्रीस चार वीस वीस न रोज एक आशावरकर महिला उपर अमुक लोकों द्वारा घुमला करवा आगे नो बनाव बनेल हतो आ अंगे तातकालेक IPC 307 जेवी गंभीर कलम हेठड गुनों दाखिल करी आ आरोपियों नी धरपकड करवा मा आवेल अती आ गुनामा सामेल सात आरोपियों नी गईकाले पासा हेठड धरपकड करवा मा आवेल छे फरिवक्त जनावु छूंके आवा तमाम बनावों ने खूबज गंभीरता पूरवक लईने करवाई करवा मा आवशे लोगडाउन बाद बने लाप्रकारन बनावों मा आज सुधी कुल 23 गुनावों मा चौपपन आरोपियों विरुद पासा हेठड करवाई करवा मा आवेल छे डिटेन करवा मा आवेल वाहनों पेकी गईकाले राज्य मा कुल 6,533 वाहनों मुक्त करवा मा आवेल छे हाल सुधी मा कुल 1,21,165 वाहनों मुक्त करवा मा आवेल छे सुसाइटी ना CCTV पुलीस द्वारा चेक करवा मा आवे छे अने ते आधारे गईकाले राज्य मा कुल 33 गुनावों दाखेल थेल छे जे मा 33 लोकों नी धरपकड करवा मा आवेल छे राज्य मा आज सुधी मा आवा कुल 526 गुना मा 800 लोगों नी अटकायत पन करवा मा आवेल छे लोकडाउन चालू छे त्यां सुधी पुलीस द्वारा सतत ड्रोन, CCTV अने ANPR ना माध्यम थी नजर राखवा मा आवी रहया छे अने जिया लोकडाउन भंग ना बनावो ध्यान उपर आवे छे त्यां काईदेसर नी कारवाई करवा मा आवी रहया छे गईकाले राज्य मा ड्रोन ना फुटेज ना मदद थी कुल 86 गुना दाखिल थेल छे आज सुधी मा ड्रोन ना फुटेज ना मदद थी कुल 11,064 गुना दाखिल करवा मा आवेल छे अने 20,965 लोगों नी धर पकड़ पन करवा मा आवी छे CCTV ना फुटेज ना अधारे गईकाले कुल 108 गुना दाखिल करी ने 133 लोगों नी अटकायट करवा मा आवेल छे आज सुधी मा कुल 2482 गुना समग्र राज्य मा नोंधाया छे अने आज सुधी मा कुल 3,574 लोगों नी धर पकड़ पन करवा मा आवेल छे सोशल मीडिया मॉनिटरिंग आधारे खोटी माहिती अत्वा अफवा अंगे ना एक्वीस गुना दाखिल करवा मा आवेल छे आज सुधी मा आवा कुल 645 गुना मा कुल 1327 आरोपियों नी धर पकड़ पन करवा मा आवेल छे सोशल मीडिया उपर अफवाओ फैलावता गईकाले एक्वीस अकाउंट पुलीस द्वारा बंद करवा मा आवेल छे तेमाज अत्यार सुधी मा कुल 506 अकाउंट पुलीस द्वारा बंद करवा मा आवेल छे गईकाले एनप्यार ना अनालिसिस थी ओगन सित्तर गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 1024 गुनाओ डाखिल थेल छे विडियोग्राफर द्वारा थेल शूटिंग ना अधारे गईकाले कुल 153 गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 2262 गुनाओ दाखिल करवा मा आवेल छे प्रहरी जेवा खास वाहन जेना उपर कैमरा लागेला छे तेनी मदद थी गईकाले उगण साइट गुनाओ अने आज सुधी मा कुल 700 साइट गुनाओ दाखिल करवा मा आवेल छे गईकाल थी आज सुधी ना गुनाओ नी विगत जाहर नामा भंग ना गुनाओ नी संख्या 213 क्वारंटाइन करेल व्यक्तियों द्वारा काईदा भंग नी गुनाओ नी संख्या 1000 उगन साइट अन्य गुनाओ 625 गईकाल ना कुल गुना 3787 आज दिन सुधी ना कुल गुना 1,57,345 आरोपी अटक करेला नी संख्या 4770 जब्त करेल वाहनों नी संख्या 6600 मनिये प्रधान मंत्री श्री के मूल मंत्र घर पे रहो, स्वस्त रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनिये और जिम्मेदार बनाईये से शुरुआत कर रहा हूँ जो लोग अन्य राज से आए हुए हैं और वापस अपने गाउं जाना चाहते हैं ऐसे सभी लोगों को उनके वतन तक पहुचाने की विवस्ता सरकार श्री द्वारा की जा रही है इसके लिए खास ट्रेन भी चलाए जा रहे हैं और बस जैसे प्राइवेट वाहनों द्वारा भी लोगों को भेजा जा रहा है लेकिन इसके लिए प्रशाशन के द्वारा नियत की गई प्रक्रिया के अनुसार कारिवाई चल रही है लोग धीरज रखें और इस प्रक्रिया में सहयोग दें अगर इस बारे में लोग कानून हाथ में लेने का प्रयास करेंगे तो सक्त में सक्त कारवाई पुलीस के द्वारा की जाएगी आज से लोग डाउन का तीसरा चरण शुरू हो रहा है इस नए चरण के चलते राज्य में लोग डाउन का पालन कराने के लिए केंद्र सरकार की गाइडलाइन के अधीन राज्य सरकार द्वारा एक तर्क पूर्ण नीती बनाई गई है राज्य के जिन विस्तारों में संक्रमन ज्यादा है उन विस्तारों को रेड जोन में सामिल करके वहां से संक्रमन बाहर फैलने से रोकने पर ध्यान केंद्रित किया गया है रेड जोन विस्तार के अंदर भी जिन विस्तारों में संक्रमन की संख्या ज्यादा है इन विस्तारों को containment area बना के ऐसे विस्तार से लोगों की कम से कम movement हो ये ध्यान रखते हुए बंदवस्त रखा गया है राज्य के सभी containment area के प्रवेश द्वार पर विडियोग्राफर या CCTV के माध्यम से भी monitoring करने की सूचना दे दी गई है इसके अलावे ऐसे विस्तारों में यातायात करते हुए प्रत्येक वाहन और प्रत्येक व्यक्ति को चेक किया जाएगा राज्य के सभी containment area के आसपास के विस्तार में रहते हुए लोगों को भी बहुत सावधानी रखनी चाहिए और लोगडाउन का संपूर्ण पालन किया जाए ये सुनिश्चत करना चाहिए अगर जरूरी सावधानी नहीं रखी गई और संक्रमन की संख्या बढ़ने पर नए containment area बनाने की परिस्थिती भी उपस्थित हो सकती है उधारण के तौर पे अमदाबाद शहर के मरिनेगर विस्तार को आज नया containment area बनाया गया है इसलिए red zone से आने वाले विस्तार के लोगों को अब से सतर्क रहना चाहिए और lockdown में संपूर्ण सहयोग देना चाहिए red zone के अलावे के विस्तारों में भी पूरी सकती बढ़ती जा रही है इन विस्तारों में जो छूट दी गई थी उसके अलावा कोई भी सेवाएं या दुकान खुली होएं ये ध्यान पे आया तो तुरत गुनाद दर्ज करके कारवाई की जाएगी सरकार के अनुसार अब भी राज्य से सभी जगह पे पानमसाले की दुकान, स्कूल कॉलेज और धार्मिक स्थान बंद है इसलिए ऐसे सभी स्थलों पर पुलीस द्वारा निरंतर पेट्रोलिंग की जा रही है और कहीं कोई ऐसी जगह पाई गई तो पुलीस के द्वारा केस किया जाएगा इसके अलावा औरेंज जोन और ग्रीन जोन में सोशल डिस्टेंस रखने के लिए जिन शर्तों के अधीन छूट दी गई है ऐसे शर्तों का उल्लंगन होने पे भी गुना दर्ज करके कानुएं कारवाई की जाएगी जैसे कि टैक्सी में सिर्फ दो प्रवासी बैटने की छूट दी गई है इसलिए ऐसे शर्तों का भंग ध्यान पे आया तो कारवाई जरूर होगी इसलिए औरेंज और ग्रीन जोन विस्तारों में लोगों से फिर से अपील है कि पूरी सावधानी रखे और लॉकडाउन में दी गई छूट का दुरूपयोग न करें नहीं तो कानूनी कारवाई की जाएगी कोरोना वर्यर्स के उपर हुए हमले के दो और वारदातों में पासा के तहत कारवाई की गई है जिसमें राजकोट के जस्दन पुलीस टेशन में तारिक उनतीस चार बीस बीस के दिन पुलीस पे हमले की एक शिकायत दर्ज हुई थी इस गुना में शामें लेक आरोपी को कल पासा के तहत अरेस्ट करके सूरत लाजपोर मध्यस्त जेल भेजा जा चुका है ऐसे ही बनासकांटा के वटगाम पुलीस टेशन में तारिक उनतीस चार बीस बीस को के दिन आशा वरकर महिला पर हमले की एक शिकायत दर्ज हुई थी इस गुना में शामेल साथ आरोपी को कल पासा के तहत अरेस्ट करके जेल भेजा जा चुका है लॉकडाउन के बाद ऐसी वारदातों में आज तक कुल 23 अपराधों में 54 आरोपियों के विरुद पासा की तहत कारवाई की गई है कल डिटेन किये गए वाहनों में राज्य में कुल 6533 वाहन मुक्त किये गए अब तक कुल 171,165 वाहन मुक्त किये गए है सुसाइटी में लगे CCTV भी चेक किये जा रहे हैं राज्य में कल ऐसे 33 गुना दाखिल हुए हैं और 33 लोगों को हिरासत में लिया गया है अभी तक ऐसे 526 गुना में 800 लोगों को हिरासत में लिया गया है जब तक लोगडाउन अमल में है तब तक पुलीस के द्वारा निरंतर ड्रोन, CCTV और ANPR के माध्यम से नजर रखी जा रही है और जहां लोगडाउन के उलंगन की घटना ध्यान पे आती है उस जगह पे कारवाई अवश्य होगी राज में कल रोन की मदद से कुल 86 गुना दर्ज किये गए हैं अब तक ऐसे कुल 11,064 गुना दर्ज हुए हैं अब तक ऐसे गुना में कुल 20,965 आरोपी को भी रासत में लिया गया है CCTV फुटेज के आधार पर कल कुल 118 गुना दर्ज करके 133 लोगों को अरेस्ट किया गया है अब तक ऐसे कुल 2,482 गुना राज्य में दर्ज हुए हैं जिन में कुल 3,576 लोगों को अरेस्ट किया गया है सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत ख़वर या अफवा के 21 गुना दर्ज किये गये हैं अब तक ऐसे 644 गुना में कुल 1,327 लोगों को हिरास्त में लिया गया है सोशल मीडिया द्वारा अफवा फैलाने पर पुलीस के द्वारा 21 अकाउंट बंद किये गये हैं अब तक कुल 596 अकाउंट पुलीस के द्वारा बंद किये गये हैं कल A.N.P.R. अनालिसिस के द्वारा 79 गुना और आज तक कुल 1024 गुना दर्ज किये गये हैं कल वीडियो गाफर के द्वारा किये गये शूटिंग के आधार पे कुल 153 गुना और आज तक कुल 2262 गुना दर्ज किये गये हैं प्रहरी जैसे खासवानों पे लगे कैमरों की मदद से कुल 69 गुना और अब तक ऐसे कुल 760 गुना दर्ज किये गये हैं कर दो